मैं बताऊं ना तो ये चैप्टर आपका एग्जाम में एक फेवरेट चैप्टर बनने वाला है कि भैया पेपर में 10-15 नंबर का ऐसा क्वेश्चन आए, फटाफट ढूंढो और फटाफट पहले इसको निपटा दो। बस मेन होगा क्या, लैंग्वेज, और लैंग्वेज के आपको कम से कम 10 से 12 क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे तभी आएगा। सर चलिए, एक इक्विटी एक एसेट्स लाइबिलिटी मान लेते हैं। कहता है the company not doing well, मतलब कंपनी अच्छा खासा काम नहीं कर रही। It was accumulated lots of loss, काफी सारे नुकसान है। रीवैल्यूएशन ऑफ एसेट्स फॉलोइंग, बोलता है भैया लैंड को अब इतना कर देंगे, फर्नीचर को देखो। अब एक बात सुना, रीवैल्यूएशन ऑफ एसेट्स का मतलब है अब ये इतने का है। बोलता है कि भैया लैंड एक अस्सी का हो जाएगा, तो चेक करो भैया लैंड कितने का था आपका, कितने का था, यहां फायदा हो गया। इसके बाद फर्नीचर कहता है बहत्तर का कर दो, फर्नीचर बहत्तर का कर दो, कितने का था, अस्सी का, यहाँ नुकसान हो गया। प्लांट एंड मशीनरी दो लाख का कर दो, प्लांट एंड मशीनरी कितना था, चार, यहाँ भी भैया नुकसान हो गया। स्टॉक को दो लाख का कर दो, तो स्टॉक कितने का था भैया, यहाँ भी नुकसान हो गया। और बाकी ऐसे जो था वही है, उसमें कोई बदलाव नहीं है। The following scheme reconstruction approved by the court, court ने अप्रूव्ड कर दिया। कहता है कि इक्विटी शेयर कन्वर्ट इनटू दो रुपए। बोला वो भैया जितने का भी इक्विटी है ना इसको दो का बना के खत्म करो। तो भैया यहां पे अगर मैं इक्विटी नंबर पूछूं तो बीस लाख के और दस रुपए वाले थे, तो इसका मतलब दो लाख इक्विटी शेयर थे। अब दो लाख इक्विटी शेयर को दो रुपए में कन्वर्ट कर दो तो अब कितने हो जाएंगे, चार लाख। तो यहां फायदा कितना फायदा है, चार लाख, हाँ कितना फायदा हो जाएगा, सोलह लाख रुपए का। ठीक है, चलिए तो हम एंट्री करते जाते हैं ना साथ के साथ। तो पहले हम लिख देते हैं old equity account debit to new equity चार लाख और टू सोलह लाख। क्लियर है जी। अगले पॉइंट पे आते हैं। कहता है भैया ten percent preference share holder को कन्वर्ट कर दो, बारह परसेंट प्रेफरेंस शेयर चालीस रुपए का एक कर दो उसको। पहले कितना था, सौ रुपए का, यानी पहले हमारे पास पांच लाख को डिवाइड अगर सौ से करें तो पांच हजार के शेयर थे। अब बोल रहा भैया इन पांच हजार को जो पहले सौ रुपए का ये एंजॉय कर रहे थे ना, पहले तो खत्म करो, ten percent preference share capital खत्म, पांच लाख। बोला आ जाओ भाई तुम्हें परसेंटेज बढ़ाए तुम्हारा, कितने परसेंट कर दिया। अब बोला कि इसको कितने का कर दो सर, चालीस का, तो पांच हजार इंटू में चालीस, तो इसको कितने मिलेंगे अब, और फायदा कितने? समझ में आ रहा है? द डिबेंचर होल्डर, होल्डर आ गया भाई साहब, ध्यान देना, होल्डर में इंटरेस्ट को भी ध्यान देना है कि नहीं है। फोरगो, फोरगो का मतलब छोड़ रहा है, क्लेम बाय चौहत्तर हजार। डिबेंचर होल्डर बोलता है चल ठीक है मेरे को चौहत्तर हजार मत दियो, तो पहले पता तो करे डिबेंचर होल्डर तेरे को देना कितना है। तो डिबेंचर होल्डर को देना है दो लाख, डिबेंचर होल्डर को देना है दो लाख। उसने बोला भैया चौहत्तर हजार रुपये मुझे मत दियो, मैंने कोई बात नहीं चौहत्तर नहीं देना। अब चौहत्तर नहीं देना तो इसमें क्या क्या इंक्लूडेड है ये नहीं बता रहा क्वेश्चन में, तो मान लेते हैं हम कि वो अपना इंटरेस्ट और कुछ पार्ट डिबेंचर के छोड़ रहा होगा, तो यानी पहले तो मेरा इंटरेस्ट खत्म हो जाएगा। इंटरेस्ट खत्म हो जाएगा मतलब जो ब्याज दे रखा है क्वेश्चन में वो खत्म हो जाएगा। इंटरेस्ट अकाउंट डेबिट कितने, चौबीस सौ, और डिबेंचर भी कुछ खत्म होंगे, चौबीस हजार है क्या, अच्छा हजार, डिबेंचर भी खत्म होंगे। डिबेंचर अकाउंट डेबिट, कितने डिबेंचर खत्म करोगे, चौहत्तर हजार में से चौबीस हजार तो हमारे थे इंटरेस्ट, बाकी बच गए पचास हजार के डिबेंचर। ध्यान दीजिए ज्यादा आपको इधर नहीं जाना। उसने बोला बस चौहत्तर हजार को वेव ऑफ करेगा वो अपना, तो चौहत्तर में से क्या क्या इंटरेस्ट का पैसा वो छोड़ने को तैयार हो गया और कुछ सम पार्ट। तो भैया अगर चौहत्तर में से चौबीस इंटरेस्ट का पैसा तो डिबेंचर का पैसा कितना छोड़ रहा होगा, पचास हजार। अब हमारा फायदा समझ में आया, यानी सर नए वाले बैलेंस शीट में अभी मैं लिख देता हूं, नए वाले बैलेंस शीट में कौन बच्चा बताएगा डिबेंचर होगा या नहीं होगा, होगा तो कितने का होगा। पहले बताओ नए वाले बैलेंस शीट में डिबेंचर होगा या नहीं होगा, बताइए। होगा नए वाले बैलेंस शीट में, क्योंकि सारा डिबेंचर थोड़ी खत्म हुआ। अब कितना होगा डिबेंचर बताओ। तो सर नए वाले बैलेंस शीट में डिबेंचर होगा, क्योंकि हमने सिर्फ डिबेंचर को जो कैंसिल किया है वो तो किया है पचास हजार का, तो नए वाले बैलेंस शीट में डिबेंचर हो जाएगा डेढ़ लाख का। कितने का, डेढ़ लाख का। सही जवाब डेढ़ लाख का। तो बस बात तो समझ ही आ गई इसका मतलब आपको, ठीक है। अगला पॉइंट, द रिडीमेबल है द डिबेंचर होल्डर फोरगो, ये तो हो गया। The revaluation of assets adopted, कहता है जो रीवैल्यूएशन था ना, बोल रहे हैं इसको मान लो और ऐसे ही चलो। तो भैया कुछ फायदे थे कुछ नुकसान थे, एक में फायदा, फायदा था बाकी सब में नुकसान। लैंड एंड बिल्डिंग में बस फायदा हो गया, तो land and building to reconstruction, सर कितना फायदा हुआ? लैंड एंड बिल्डिंग डेढ़ का था और यहां बोल रहा है एक अस्सी, तो फायदा तीस का, सही लिख रहा हूं ना मैं, तीस। अब बाकी में नुकसान तो रिकंस्ट्रक्शन डेबिट, बाकी में नुकसान रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट डेबिट टू क्या क्या sir, to furniture sir, to P and L sir, to stock sir, to plant and machinery. और कुछ भी रह गया क्या बताइए, और कुछ भी है सर? फर्नीचर कितने का कम भैया, अब कह रहे हो बहत्तर, पहले था अस्सी तो आठ। प्लांट एंड मशीनरी कितने का कम, सॉरी पी एंड एल चौदह लाख पैंतीस हजार। सर स्टॉक कितने का कम, अब पहले तीन लाख का अब दो लाख का। सर प्लांट एंड मशीनरी कितने का कम, पहले दो लाख का अब प्लांट एंड मशीनरी अब दो का पहले चार का। तो टोटल नुकसान देखा जाए तो चौदह दो सोलह और एक सत्रह, सत्रह अठारह लाख अस्सी हजार है ना, तो अठारह लाख पंद्रह हजार। कैसे जोड़ रहे हो आप? ये अस्सी हजार है, आठ हजार है, आठ हजार, अच्छा ये आठ है, मैंने अस्सी मान लिया ना, तो ये आ जाएगा तीन चौदह तीन सत्रह पैंतीस और आठ, पैंतीस और आठ कितने होते हैं बोलो, तैंतीस तिरतालीस, ठीक है। आगे चलते हैं, कहता है provision ten percent made against debtor, भैया ये भी नुकसान, तो मैं इसी एंट्री में इसको कर सकता हूं इनकॉर्पोरेट। प्रोविजन यानी टू प्रोविजन डेटर पे, तो भाई साहब डेटर कम, कितने का डेटर कम, आ, डेटर था हमारा नब्बे का, डेटर कितने का, नब्बे पे कितना कम, दस परसेंट यानी नौ हजार, इसमें भी बढ़ेगा। कहता है goodwill and losses written off completely, okay भाई साहब गुडविल भी रिटर्न ऑफ करना है, ये भी आएगा। टू गुडविल कितना है, एक लाख पिछहत्तर हजार। कहता है एक्सपेंस ऑफ इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन पंद्रह हजार रुपए पेड इन कैश। अब जब रिकंस्ट्रक्शन होता है ना तो साधारण व्यक्ति नहीं करता रिकंस्ट्रक्शन, कोई एडवोकेट कोई सीए ये करेगा आके। तो अब वो करेगा तो फ्री में तो काम करेगा नहीं, उसके बदले पैसे लेगा। जैसे डिसोल्यूशन में याद होगा, जब डिसोल्यूशन होता था तो हम पेमेंट करते थे जो डिसोल्व कर रहे हैं, ऐसे रिकंस्ट्रक्शन जो करता है उसको पेमेंट करते हैं, उसे रिकंस्ट्रक्शन कहते हैं। तो रिकंस्ट्रक्शन में जब पेड करेंगे हम तो पूरा का पूरा ही नुकसान है भाई। तो हम यहाँ पे एंट्री पता क्या करेंगे, reconstruction account debit to bank payment done, to bank payment done, कितने, पंद्रह हजार। लो जी खत्म, इन सबको जोड़ दो, गलत टोटल था उन्नीस लाख उन्नीस सत्ताईस। कहता है पास जर्नल एंट्री, हाँ कर दिया जर्नल एंट्री। अब एक पार्ट जर्नल एंट्री का रह जाता है, कौन सा, कैपिटल रिजर्व वाला, वो चेक करते हैं। फायदा सोलह लाख, पहले फायदा जोड़ लेता हूं, तीन लाख उन्नीस लाख, फायदा चौहत्तर हजार, फायदा तीस हजार, है ना, और कहीं फायदा है नहीं। नुकसान उन्नीस लाख सत्ताईस हजार, नुकसान पंद्रह हजार, तो टोटल बासठ हजार बने। तो यहां पे आ जाएगा क्या, रिकंस्ट्रक्शन टू कैपिटल रिजर्व, ये भाई फाइनल आंसर आ गया। चेक कर सर, गिवन है बैलेंस शीट में इंटरेस्ट, यस ये गिवन है। ओहो ये भाई साहब कहां जाएगा, share issue expense, underwriter commission, preliminary expense, तो शेयर इशू एक्सपेंस भी राइट ऑफ होगा। मैंने नोट लिखवाया था ना बिना बताए, कितने का है, तो भैया पच्चीस और बढ़ा दो, यहाँ बावन हो जाएगा बस। और भैया फायदे में पच्चीस और कम कर दो, कितने होंगे, बासठ में से पच्चीस कम, सैंतीस। ठीक है, इसको बोले या ना बोले करना है। Share issue expense is also preliminary, कर दिया ना बावन है, जोड़ के मैंने बावन कर दिया पहले से, तो बुक में तो ये भी होगा ना पंद्रह हजार, और भी कुछ होगा ऊपर नीचे से, टोटल देख लो नहीं तो, ठीक है ना। सर डिबेंचर रिपीट कर दो, डिबेंचर रिपीट कर देते हैं।
सर डिबेंचर कहता है, ये डिबेंचर होल्डर है और ये कहता है मैं पैसे नहीं लूंगा, मैं पैसे नहीं लूंगा। मैंने बोला भाई तेरे पहले पैसे तो बता कितने हैं, बोला चौबीस हजार ब्याज के हैं और दो लाख रुपए डिबेंचर के हैं। इसने बोला मैं पैसे नहीं लूंगा। कितने नहीं लेगा? इसने बोला बस चौहत्तर हजार नहीं लूंगा, बाकी तो लूंगा। मैंने बोला ठीक है भाई, चौहत्तर हजार में तेरे चौबीस हजार ये कट गए ब्याज के और बचे पचास, पचास हजार यहां से कट गए, यानी तेरे डिबेंचर अब रह गए डेढ़ लाख का। तो हमारा फायदा जो है, एक तो इंटरेस्ट खत्म हुआ, डेबिट कर दिया, डिबेंचर भी कट गए पचास के डेबिट, और टोटल फायदा चौहत्तर हजार।